नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं हेमालिव सिरप के बारे में। तो ये जो मेडिकेशन जो है वो लीवर रिलेटेड जो अलग अलग मेडिकल कंडीशंस जैसे कि फैटी लिवर की जो कंडीशन है, लीवर डिसीज जो वगैरह होती है जैसे कि पीलिया है या फिर हेपेटाइटिस है, तो उसको ठीक करने के लिए और उसको प्रिवेंट करने के लिए ये जो मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। तो उसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है, फिर जानेंगे कि उसका डोज वगैरह क्या है, कि कितने डोज में आपको उसको लेना होता है, फिर जो लीवर डिसीज़ की जो स्टेज होती है अलग अलग, तो उसको डिले करने में या फिर उसको ठीक करने में किस तरह से ये मेडिकेशन आपको मदद करती है, फिर उसके अंदर कंटेंट क्या है, कि कौन से इंग्रेडिएंट यूज़ किए गए हैं ये मेडिकेशन को बनाने के लिए, फिर उसका इंडिकेशन आप किस तरह से कर सकते हैं, उसका डोज वगैरह क्या है, फिर उसके साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह कुछ होते हैं या नहीं, तो उसकी डिटेल में स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं हेमालिव सिरप के बारे में डिटेल में। तो ऐसे ही आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, तो आप Medicine कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं हेमालिव सिरप के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन के जिसको हम हिपेटोप्रोटेक्टिव या फिर एंटी हिपेटोटॉक्सिक ड्रग्स कहते हैं। मतलब कि ऐसे दवाई की जो आपको लीवर को हेल्दी रखने में मदद करती है और अगर मान लो लीवर रिलेटेड कोई टॉक्सिसिटी हुई है तो उसको ठीक करने में भी ये मेडिकेशन जो है वो आपको मदद करती है। तो ये एक नेचुरल हर्बल रेमेडी है कि जिसको एबेंडिस लैब साहेब लिमिटेड जो है वो उसको बनाते हैं, कि जिसका हेडक्वार्टर्स जो है वो चंडीगढ़ में है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एबेंडिस फार्मा की जो डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जिसका हेडक्वार्टर्स जो है वो चंडीगढ़ में है। तो अब जानते हैं डिटेल में एबेंडिस लाइफ साइंस के बारे में। तो ये एक इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसका हेडक्वार्टर्स चंडीगढ़ में है और ये जो मेडिकेशन है वो बहुत सारे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स बनाती है, जैसे कि एंटीबायोटिक्स भी वो मैन्युफैक्चर करती है, न्यूट्रास्यूटिकल्स मान लो एलर्जी के रिलेटेड जो दवाइयाँ होती है, एंटी फंगल है, फिर एसिडिटी के लिए जो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर यूज़ की जाती है और बहुत सारी दवाइयों को ये फार्मास्यूटिकल कंपनी जो है वो मैन्युफैक्चर करती है। तो हेमालिव सिरप के यूज़ के बारे में हम समझे, इंडिकेशंस के बारे में समझे, तो सबसे पहले जो फैटी लिवर की जो कंडीशन होती है, लीवर डिसीजेज जो वगैरह होती है, पीलिया के कंडीशन जिसको हम जॉन्डिस कहते हैं, और हेपेटाइटिस को ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग अलग जो सिम्टम्स जो होते हैं स्पेशली लीवर डिसीज के अंदर, कि अगर किसी का लीवर ख़राब होता है या फिर लीवर रिलेटेड कोई भी टॉक्सिसिटी होती है तो सबसे पहले जो है वो पेशेंट को जॉन्डिस के सिम्टम्स देखने को मिलती है, कि पीलिया जो रोग हम कहते हैं वो देखने को मिलता है। फिर सेकंड हेपेटाइटिस भी हो सकती है उसके कारण, सिरोसिस की जो कंडीशन भी हो सकती है, पेशेंट्स को डायरिया हो सकते हैं या फिर आर्थराइटिस के सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। जो स्प्लीन होती है हमारे शरीर के अंदर उसकी साइज़ जो है वो बढ़ सकती है कि अगर आपका लीवर ख़राब है। पैंक्रियाटाइटिस या फिर जो गैस्ट्राइटिस की जो कंडीशन हम कहते हैं कि शरीर के अंदर जो स्टमक एसिड बढ़ने के कारण जो कॉम्प्लिकेशंस होती है वो प्रॉब्लम हो सकता है। टेस्टिकुलर एट्रोफी के सिम्टम्स भी देखने को मिल सकते हैं या फिर मायोपैथी। तो बहुत सारे इस तरह से कॉम्प्लिकेशंस होते हैं कि जब आपको लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं तो उसको ठीक करने के लिए ये एक नेचुरल हर्बल रेमेडी के तौर पे काम करता है। तो उसको ये मेडिकेशन लेने से क्या होता है कि जो आपका लीवर का जो फंक्शन होता है वो काफ़ी इम्प्रूव होता है और उसके कारण जो उसके रिलेटेड कोई टॉक्सिसिटी हुई है या फिर लीवर ख़राब हुआ है तो वो जो है वो ठीक हो जाता है। फिर उसको ये प्रॉब्लम को होने से रोकने के लिए मतलब कि प्रिवेंट करने के लिए भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। जैसे कि फैटी लिवर के ट्रीटमेंट में आप उसको यूज़ कर सकते हैं, लीवर डिसीज है, हेपेटाइटिस और जॉन्डिस वगैरह के इलाज में ये मेडिकेशन जो है वो काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकती है। तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि ये जो कंडीशन है, ये वाला जो लीवर देख सकते हैं वो है हेल्दी लीवर और ये वाला जो है वो फैटी लिवर। तो दोनों के आप कंपेयर करोगे तो देखने को मिला कि उसके जो सेल होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा डैमेज होने लगते हैं, जो लीवर के जो हमारे सेल होते हैं। फिर आप साइज़ को कंपैरिजन करो तो यहाँ पे जो साइज़ है वो इंक्रीज़ हो जाती है कि जिससे काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस होने थे कि जैसे अभी हमने जो सिम्टम्स देखे वो सब होता है कि जब पेशेंट को ये लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम होता है तो उसके अलग अलग स्टेजेस भी होते हैं। देखो कि किस तरह से लीवर जो है वो आपका डैमेज होता है। तो सबसे पहले हेल्थी लीवर जो वो कन्वर्ट होता है फैटी लीवर के अंदर, फैटी लीवर आगे जाके लीवर फाइब्रोसिस में कन्वर्ट होता है और लीवर फाइब्रोसिस में से आगे लीवर सिरोसिस होता है। तो इस तरह से अलग अलग स्टेजेस में आपका लीवर जो है वो डैमेज होता है। तो वो डैमेज होने से रोकने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है कि एक natural hepatoprotective and anti hepatotoxic के तौर पे काम करता है। तो उसका इंग्रेडिएंट हम देखें तो अगर आप 5 ml जितना मेडिकेशंस लेते हैं तो उसके अंदर ये अलग अलग हर्बल इंग्रेडिएंट्स जो है वो आपको देखने को मिलते हैं। जैसे कि कालमेघ जो है वो उसके अंदर प्रेजेंट है 200 मिलीग्राम जितना। उसी तरह से कसमर जो प्रेजेंट है वो 250 मिलीग्राम जितना है, कसनी 500 mg जितना प्रेजेंट है। उसी तरह से आप देखो तो भृंगराज है, भूमि आंवला है, विदांग है, पुनर्नवा है, हरिताकी है, ऐसे बहुत सारे हर्बल इंग्रेडिएंट्स जो है वो ये मेडिकेशंस के अंदर प्रेजेंट है। फिर जो सिरप का जो बेस है वो सॉर्बिटोल से बना हुआ है, तो ये भी आपको खास जानना जरूरी है कि सिरप का बेस किस तरह से बना हुआ है और उसके डोजेस के बारे में भी अब आगे हम जानते हैं डिटेल में। तो डेली डोज के बारे में हम समझे तो जो एडल्ट के लिए जो डेली डोज रहेगा वो रहेगा 10 ml जितना दिन में 3 बार। तो पेशेंट जो है वो दिन में 3 बार ले सकता है 10 ml जितना। और समझो कि बच्चों में आपको यूज़ करनी है तो उसका जो डोज रहता है खासकर 10 5 ml रहेगा कि 10 जो है वो एडल्ट में है तो उससे हाफ डोज कर देना है 5 ml जितना, और वो जो है वो बच्चों के अंदर भी वो दिन में 3 बार ले सकते हैं। बट ध्यान ये रखना कि जब भी आप ये सिरप को यूज़ करते हैं तो उसको अच्छे से पहले बॉटल को आपको सेक करनी होती है और कूल प्लेस पे आपको उसको जो है वो रखना होता है और ड्राई प्लेस पे अच्छे से उसको स्टोर करनी होती है। तो आगे आप उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स समझते हैं। तो साइड इफ़ेक्ट्स ये मेडिकेशंस के एक भी नहीं है, because ये एक आयुर्वेदिक हर्बल मेडिकेशन है और ये कम्प्लीटली सेफ है यूज़ के लिए, तो इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। कॉन्ट्राइंडिकेशंस भी खासकर कोई नहीं रहते हर्बल मेडिकेशंस होने के कारण। बट ध्यान ये रखना होता है कि अभी जो हमने इंग्रेडिएंट डिस्कस किए इसमें से किसी भी इंग्रेडिएंट की आपको एलर्जी है तो ऐसे कंडीशन में आप उसको यूज़ नहीं कर सकते। बाकी सभी कंडीशन में ये सिरप को जो है वो पेशेंट ले सकते हैं कि जिनको लीवर रिलेटेड बीमारियां हैं। तो ऐसे ही आप सीख सकते हैं डिटेल में बहुत सारी दवाइयों के बारे में Medicine कोर्स के अंदर PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.